हेलो फ्रेंड, आज हम बनाने वाले हैं गूंद की लड्डू, जो सर्दी के मौसम में बहुत अच्छी होती है और हम गूंद की लड्डू बहुत अलग स्टाइल का बना रहे हैं। तो फ्रेंड, आप, हमने इतना दिन से वीडियो नहीं डाला, कुछ हम बाहर चले गए थे और कुछ हम घर पे नहीं थे तो इसलिए आप लोग को हम सॉरी बोल रहे हैं और बहुत दिन के बाद हम वीडियो डाल रहे हैं। तो हमारे वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और बेल आइकन ज़रूर दबाइए और जितना हो सके हमारे वीडियो को शेयर करें। तो चलिए गोंद के लड्डू बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने एक नारियल लिया है, नारियल का कद्दूकस कर लिया है, ये बादाम है, काजू है, पिस्ता है और ये गोंद है और एक मैंने आधा किलो घी लिया है गाय का। जब भी आप लड्डू बनाएँ गाय का घी ले और मैंने दो कटोरी आटा लिया है क्योंकि आटा का ही लड्डू बनाएँगे हम और सर्दी के मौसम में लड्डू ज़रूर खाना चाहिए और इसमें इलायची और काली मिर्च भी डालेंगे। तो पहले हम घी डालेंगे। घी डालने के बाद हम जो भी है घी डाला है, घी डालने के बाद हमने इसमें काजू डाल देंगे, पिस्ता डाल देंगे, जो भी हम ड्राई फ्रूट डाल रहे हैं उसको अच्छे से भूज ले और उसके बाद हम बादाम भी डाल लेंगे। जो भी फ्रेंड आपको ड्राई फ्रूट पसंद है वो आप ड्राई फ्रूट डालें। उससे क्या होता है ना, लड्डू में बहुत अच्छी खुशबू भी आती है और लड्डू बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। और सर्दी के मौसम में अगर आपको कमर में दर्द है, कमज़ोरी आ रहा है तो लड्डू ज़रूर बना के खाइए, बहुत सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। और जब भी बनाए आटे की लड्डू ही बनाए। तो मैंने सारे ड्राई फ्रूट को अच्छे से भूज लेंगे। आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद हो वो आप ड्राई फ्रूट डाल सकते हो। तो इस तरह से हम सारे ड्राई फ्रूट को भूज लिया है। ड्राई फ्रूट को ड्राई फ्रूट ड्राई फ्रूट भूज गया है। अब ड्राई फ्रूट निकाल लेंगे। भूज लिया है, अब ड्राई फ्रूट को हम निकाल लेंगे, सब निकाल लें। उसके बाद इसमें हम नारियल भी भूज लेंगे उसी घी में। और नारियल ज़्यादा नहीं भूजना है, हल्का भूजना है नारियल को, क्योंकि जो हम लड्डू बना रहे हैं उससे क्या होता है, अच्छी खुशबू आती है और लड्डू बहुत हमारी अच्छी बनेगी और बहुत ताकतवर लड्डू बनेगी। तो इस तरह से आप भी लड्डू बनाएं। सर्दी के मौसम चल रही है, अभी ठंडी के मौसम तो चल रही है, क्योंकि थोड़ा हम लेट वीडियो डाल रहे हैं, इसलिए फ्रेंड हमारा वीडियो ज़रूर देखें और जितना हो सके हमारा वीडियो शेयर करें, लाइक शेयर बेल आइकन जरूर दबाइए कि आपको हर नई नई वीडियो आने वाला मिल सके। अब हम घी डालेंगे घी में, क्योंकि हमको अब गोंद को भूजना है, तो गोंद को भूजने के लिए घी हम डालेंगे। और जब भी आप लड्डू बनाएं गाय का ही घी यूज करें, क्योंकि बहुत अच्छा होता है।
तो देखिए मैंने गाय का घी लिया है और ये शक्कर है तो शक्कर को हम मिक्सी में पीस लेंगे। 200 ग्राम मैंने शक्कर लिया है। अब घी गर्म हो चुका है तो घी में हमने गोंद डाल दिया है। गोंद डाल के जैसे जैसे आपके गोंद हो रहे हैं वो निकाल लें। इस तरह से गोंद को तो ये देखिए हमारे सारे गोंद भी मैंने फ्राई कर लिया है और गोंद को फिर चून हाथ से ही ऐसे मसलना पड़ता है। तो मैंने एक कटो, एक कटोरी मैंने गोंद लिया है। तो हमने गोंद को भूज लिया है। अब निकाल लेंगे और आप जब भी आपकी घी गर्म हो तो गोंद डालेंगे तो गोंद अपने आप ही फूलने लगती है इस तरह से। अब हमारे सारे गोंद फूज भूज चुकी है तो अब हम इसमें आटा डाल के फ्राई कर लेंगे। आटा मैंने भी एक कटोरी लिया है मतलब आटा ढाई सौ ग्राम आटा है। तो आटा मैंने ढाई सौ ग्राम आटा लिया है और सौ ग्राम मैंने गोंद लिया है, आधा किलो घी लिया है। और इस तरह से हम आटा को भूनते रहेंगे जब तक से आटा में अच्छी सी खुशबू नहीं आ जाए और आटा का कलर नहीं बदल जाता है। तो आटा को भूनते रहना है आपको। तो देखिए मेरे आटा का कलर भी चेंज हो चुका है और आटा में अच्छी सी खुशबू भी आ रही है, बहुत सोना सोना खुशबू आ रही है। तो इस तरह से आटा को तो हम भूजना चाहिए, आटा कच्चे नहीं रहना चाहिए। अब हम जो गोंद है, गोंद को हम अच्छे से मसल लेंगे। गोंद को मसलने के बाद वो क्या होता है, हाथ से इसे चूर लें और नहीं तो आप गिलास से भी कर सकते हैं। तो इस तरह से हम गोंद को अच्छे से मसल लेंगे। अच्छे से हाथ से मसल लें, जो जो लड्डू आप बनाएँगे तो आपकी लड्डू अच्छे से बन जाएगी और लड्डू टूटेगी नहीं। तो इस तरह से तो हमने सारे गोंद को मसल लिया है अच्छा से। अब उसके बाद हम इसमें अब हम आटे मिलाएँगे। जो मैंने आटा भूजा था वो हम इसमें मिक्स कर लेंगे। और आटे को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। फिर उसके बाद हमने इस ड्राई फ्रूट जो भी भूज के रखा है, ड्राई फ्रूट इसमें हम डाल लेंगे। मिक्स कर लें। और इसमें काली मिर्च जो नारियल भूजा था वो नारियल भी डाल लेंगे। सबको अच्छे से मतलब नारियल है, ड्राई फ्रूट है, और ड्राई फ्रूट को भी हम फैला के डाल देंगे। उसके बाद मैंने काली मिर्चा और इलायची भी पीस के रखा है मिक्सी में, क्योंकि काली मिर्चा डालने से क्या होता है ना, अगर आपको जुकाम लगा है, चाहे आपको गला में खरखरी है, तो ये लड्डू खाने से आपके एकदम जुकाम निकल जाता है। तो इस तरह से काली मिर्चा डालते हैं। सेहत के लिए काली मिर्चा बहुत फ़ायदेमंद कर अच्छा होता है।
तो इस तरह से हम सारे लड्डू को, आटे को जो है गोंद सब मिक्स कर लेंगे कि हमारे जो ये जो हमने बनाया है लड्डू अच्छे से फ्लेवर आ जाए और अच्छे से मिक्स हो जाए। एक भी चीज़ छूटे ना और अच्छे से एकदम सब कुछ मिक्स हो जाए। अभी इसमें देखिए मैंने इलायची पाउडर जो बोला था, काली मिर्चा पाउडर है तो ये ज़्यादा नहीं है फ्रेंड, अगर आपको ज़्यादा तीखा लगता हो तो आप कम डाल सकते हो, एक चम्मच भी डाल सकते हो, लेकिन मैंने ज़्यादा इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि बहुत सर्दी का मौसम चल रहा है तो ये ज़्यादा तीखा नहीं लगता है और खाने में आपको बहुत अच्छी लगेगी, टेस्टी लगती है। इस तरह से आप लड्डू बनाएँ और एक बार बना के खाएँगे फ्रेंड तो आपको बार बार खाने के मन करेगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता हो फ्रेंड तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और जितना हो सके हमारा वीडियो शेयर भी करें। तो अब हम इसमें शक्कर भी ऐड कर देंगे। शक्कर शक्कर हमने पीस लिया है 200 ग्राम। तो ये देखिए मैंने शक्कर को भी मिक्स, शक्कर जब भी डालें आप शक्कर को पीस लें मिक्सी में, उसके बाद ही डालें। तो इस तरह से हम सारे चीज़ को मिक्स कर लेंगे। इस तरह से देखिए हमने मिक्स कर लिया है। अब अगर आपको लड्डू बहाने में दिक्कत होता हो तो इसमें आप घी भी डाल सकते हैं। थोड़ा थोड़ा घी करके डालें तो क्या ना आपकी लड्डू टूटेगी नहीं और लड्डू अच्छे से बन जाएगी, बहान जाएगी लड्डू। तो इस तरह से अपने हाथ में इसे हाथ से मिक्स करें और लड्डू बनाएँ। तो फ्रेंड बताइएगा कि आपको ये लड्डू की रेसिपी कैसी लगी फ्रेंड। तो अब अब इसमें हमने सारे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अगर हमको थोड़ा सा लेकिन घी की कमी लग रही है तो हम इसमें घी डालेंगे। हमने एक ही घी यूज किया है, हम, हमने और कोई तरह के घी नहीं डाला है। कि इससे क्या होता है, लड्डू बहुत अच्छी बनती है और खाने में बहुत लाजवाब लगती है। तो ये देखिए अब हम लड्डू बहानेंगे। अब आपको लड्डू भी बहान के हम दिखाते हैं फ्रेंड। इस तरह से इस तरह से देखिए हमने लड्डू बहान लेंगे और देखिए लड्डू कितने अच्छे लग रहे हैं। तो निको लड्डू टूट नहीं रहे हैं और देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। तो इस तरह से आप अपने घर में लड्डू बनाइए। तो इस अगर आपको छोटा बड़ा लड्डू बनाना है तो अपने साइज़ से हिसाब से लड्डू बना लें। तो इस तरह से ही फ्रेंड मैंने सारे लड्डू बना लेंगे। उसके बाद हमने और देखिए बहुत कम समय में ये लड्डू बन के तैयार हो जाती है। बस आपको ध्यान रखना पड़ता है जो आटा है और जो भी सामान है, सामग्री, वो अच्छे से अच्छे से भूज लें लड्डू जो है, आपके लड्डू एकदम टूटनी नहीं चाहिए, इस तरह से लड्डू बननी चाहिए। तो देखिए तो फ्रेंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ प्लीज़ फ्रेंड आप लोग भी सपोर्ट करें और जितना हो सके हमारा वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें फ्रेंड। अगर आपको अपनी मम्मी के हाथ की लड्डू पसंद है तो प्लीज़ वो माँ के लिए एक लाइक तो ज़रूर करें। और अगर माँ आपकी मम्मी भी लड्डू बनाएगी तो इस तरह से बनाएगी। तो चलिए फ्रेंड, हम फिर नया नया वीडियो लेके आते रहेंगे, नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे मिलेंगे। तब तक से बाय और टेक केयर।